आम आदमी पार्टी की प्रदेश प्रवक्ता ने सरकार व प्रशासन की कार्यशैली के विरोध में किया प्रदर्शन। मिलेनियम सिटी कहे जाने वाले गुरुग्राम की बदहाली और विशेषकर जर्जर सड़कों के मुद्दे को लेकर आम आदमी पार्टी की प्रदेश प्रवक्ता और डॉक्टर विंग प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर सारिका वर्मा ने सरकार व जिला प्रशासन के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। आपकी वरिष्ठ नेत्री ने शहर के 31, 40 और 45 सेक्टर सहित कुछ अन्य क्षेत्रों में प्रदर्शन कर गुरुग्राम की खस्ताहाल व्यवस्थाओं के विरोध में खट्टर सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। इन क्षेत्रों का दौरा कर डॉक्टर सारिका वर्मा ने सड़क पर जगह-जगह बने गड्ढों को चिन्हित किया और आए दिन हो रही सड़क दुर्घटनाओं के लिए प्रदेश सरकार व गुरुग्राम जिला प्रशासन को जिम्मेदार ठहराया। आपको बता दें कि राहगीरों की सुरक्षा के लिए डॉक्टर सारिका वर्मा खुद अपने स्तर पर इन गड्ढों को कई बार भरने का प्रयास कर चुकी हैं। हरि सिंह चौहान, सिद्धांत गुप्ता, विजेश खटाना, सचिन शर्मा, निकेत अरोड़ा, भूपिंदर परमार और मनमोहन दीप सिंह के साथ विरोध प्रदर्शन करते हुए आम आदमी पार्टी की प्रदेश प्रवक्ता डॉक्टर सारिका वर्मा ने कहा कि किसी समय में साइबर सिटी, मिलेनियम सिटी के रूप में पहचाने जाने वाला गुरुग्राम आज गड्ढों में तब्दील हो रहा है। गुरुग्राम को हरियाणा की आर्थिक राजधानी कहा जाना गलत नहीं होगा। प्रदेश सरकार को रेवेन्यू देने के मामले में सबसे आगे रहने वाले शहर में मूलभूत सुविधाओं की स्थिति शून्य के बराबर है। haryana Sarkar और निगम की मनमानी कार्यशैली ने गुरुग्राम जैसे प्राचीन शहर की हालत बद से बदतर कर दी है। प्रशासन की कार्यशैली में भ्रष्टाचार पूरी तरह से घुस चुका है। इन लोगों ने गुरुग्राम को लूटने के सिवाय कभी इस शहर के विकास पर ध्यान नहीं दिया। विरोध प्रदर्शन के दौरान खट्टर सरकार शर्म करो, गली गली में शोर है, खट्टर सरकार चोर है जैसी नारेबाजी जमकर की गई। इस दौरान हरि सिंह चौहान ने कहा कि सड़क पर बने गड्ढों की वजह से आए दिन हादसे हो रहे हैं। डॉक्टर सारिका वर्मा कई बार खुद इन गड्ढों को भरने का प्रयास कर चुकी है। इसके बावजूद खट्टर सरकार और जिला प्रशासन जाग नहीं रहा है। भाजपा सरकार की बेशर्मी की हद हो चुकी है। सिद्धांत गुप्ता ने कहा कि प्रशासन की तरफ से गुरुग्राम में मैराथन रेस कराई गई, लेकिन शहर के अंदर इलाकों की सड़कों पर ध्यान देने की जिम्मेदारी न तो प्रदेश सरकार, न गुरुग्राम के विधायक और न ही जिला प्रशासन उठाने की जहमत कर रहा है।
ये गड्ढे देख के मेरा दिल दुखता है। हम लोग इतना पैसा सरकार को दे रहे हैं टैक्स के रूप में, लेकिन वो पैसा कहाँ जा रहा है? मेरे सड़क जो है दो साल से बनी नहीं है, इतने बड़े बड़े गड्ढे हो गए। ये इन गड्ढों को मैं तीन तीन बार भर चुकी हूँ, भरने के बावजूद भी सरकार इनको ठीक नहीं कराती। ये बेशर्मी की भी हद हो गई है। 2024 जो है चुनावों का साल है, एमएलए इलेक्शन भी है, एमपी इलेक्शन है। इस बार मैं सरकार को निवेदन कर रही हूँ कि भाई प्लीज़ हमारे पॉट होल्स ठीक करा दीजिए। ये विकास इतना ज़्यादा हर गली गली में फैल चुका है, आपके पॉट होल से लोग गिर जाते हैं। टू व्हीलर में खासकर कोई जा रहा हो तेज़ तो उनकी गर्दन में चोट भी लग सकती है। तो निवेदन है कि प्लीज़ गुड़गांव के गड्ढों को भर दीजिए। जीएमडीए, एमसीजी, हुडा, एचएसवीपी करोड़ों रुपए उनको हर साल मिल रहा है गुड़गांव को ठीक करने के लिए। कहीं कहीं तो ठीक करें। गुड़गांव का बेड़ा गर्क हो रखा है। मल्टीपल एजेंसीज ने काम कोई कुछ करता नहीं है। ये दो साल से इन सड़कों का ऐसा ही हाल है। सेक्टर 40 देख लीजिए, 45 देख लीजिए, 31 देख लीजिए, हर सेक्टर के यही स्टोरी है। और ये हम सरकार से निवेदन कर रहे हैं, चुनाव आ रहे हैं, उससे पहले ये गड्ढों को प्लीज़ भरवा दीजिए।